रिशी रेंजन से जानते हैं सिंपल लाइफ टिप्स दोस्तों हम बात कर रहे थे about managing relationships कभी-कभी हमें relationships की वज़े से बहुत पीड़ा होती है we undergo a lot of pain and suffering फिर हमें क्या करना चाहें पहली बात ये कि जब भी हमें pain हो तो हमें उसे absorb करने की शमता अपने अंदर विक्सित करने चाहें we should not react, we should absorb when we accept pain, pain disappears जब हमें उस दर्द को बरदाश्ट कर लेते हैं तो वो दर्द कहीं चला जाता है अगर हमें कभी relationships की वज़े से बहुत pain मिला हो तो हमें ये याद रखना चाहिए कि वो pain सिर्फ एक घटना की वज़े से हुआ है उस pain को हमें उस घटना के बाद अपने पूरे जीवन पे project नहीं करना चाहिए जैसे हम एक train में जा रहे हैं और एक भारी बोजह अपने सर पे रखे हुए तो क्या हम पूरी जर्णी उस भारी बोजह को अपने सर पे रखते हैं नहीं हम वो बोजह उठा के train पे रख देते हैं और फिर बिल्कुल हलके पन से आगे बखते हैं हमें अपने जीवन में pain के साथ बिल्कुल ऐसा ही करना चाहिए हमें उसे लेके अपने साथ पूरी जिंदगी नहीं चलना चाहिए हमें उसे उतार के रख देना चाहिए और फिर जीवन से हसते हुए उत्साह पूर्वा हाथ मिलाते हुए आगे बखना चाहिए